असलामिले एक भी स्टूडेंन्टिस इस आतिविस अगर हम प्रोड्रैमिंग स्टमेंटल में सी प्लस प्लस के ओए पर बात कर रहे हैं आज की स्टीडियो के एदर हम बात करेंगे loops के उपर कि किसी भी प्रोग्रांगिंग लेंग्विज के ऑन्दर लूप्स क्या होते हैं और इस वीडियो के अधर हम पर्टिक्ररली वाइल लूप्स के उपर डिसकॉशन करेंगे लूप्स प्रोग्रामिंग लैंग्विज के अंदर किसी स्टेट्मेंट को या सेट उफ स्टेट्मेंट को रेपीटिटली एग्जीक्यूट करने के काम आप अगर आप किसी स्टेट्मेंट को एक या एक से ज्यादा दफार रेपीट करना चाहरे हैं तो फिर हम लूप्स को यूज़ करते हैं लूप्स को हैं वो क्या करेंगे जी के लूप्स और यूज़ टू रिपीट आप स्टेट्मेंट और सेट ओफ स्टेट्मेंट के अंदर हमारे पास तीन तरह के लूप्स हैं पाइल लूप दू वाइल लूप एंड पोर लूप आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे वाइल लूप के लूप्स वाइल लूप एक ऐसा लूप है जो के एक कंडिशन को टेस्ट करेगा और जब तक वो कंडिशन टू रहेगी तब तक आपका लूप जो है वो चलता रहेगा और जैसे ही आपकी वो कंडिशन फाल्स होगी आपका वो लूप टर्मिनेट हो जाएगा इसे कंडिशन की टू होने से क्या मुराद है फो एक्जेंपल कि हमने रिलेशनल अपरेटर के पर डिसकेशन की थी और ह जगा पर यूज होंगे तो वो एक्स्प्रेशन हमें टू या फॉल्स रिटर्न करेगी Similarly जब हम वाइल लूप को या किसी भी दूसरे लूप को यूज करेंगे तो हम इसके अंदर commonly किसी कंडिशन को टेस्ट कर रहे होंगे और वो कंडिशन एक रिलेशनल एक्स्प्रेशन होगी जिसकी वैल्यू टू या फॉल्स आएगी इस एक्जम्पल के अंदर हम एक वैरियवल लेते हैं एक्स और इस एक्स को मैं इनिशिलाइज कर देता हूं जीरो से और वाइल का लूप हम लगाते हैं कि जब तक एक्स की वैल्यू टैन से कम रहती है और इस लूप के अंदर अब हम प्रिंट करने जा रहे हैं सी आउट एक्स और मैं इसके साथ एंडल को भी यूज़ कर रहा हूं अब अगर आब इस लूप के पर गोर करें तो यह एक कंडिशन हमने यूज़ की है जो के टेस्ट होगी यानि इस कंडिशन की दो ही पॉसिबिलिटीज हैं नमबर वन के यह कंडिशन ट्रू हो सकती है और नमबर टू यह कंडिशन फाल्स हो सकती है तो हम यह जीव करते हैं कि अगर यह कंडिशन हमें ट्रू रिटर्न करेगी तो हम इस लूप की बॉड़ी के अंदर आ जाएंगे और अगर यह कंडिशन हमें फाल्स रिटर्न करेगी तो हम इस लूप से बाहर यहां पर आ जाएंगे यानि इमीजेटली जो स्टेट्मेंट इस लूप के बाद होगी हम उस स्टेट्मेंट को एग्जेक्यूट करवाएंगे अब एक और चीज जो आपने गोर करनी होई है कि हमने एक्स को जीरो से इनिशिलाइज किया है और एक्स को हम टेस्ट कर रहे हैं कि उसकी वैल्यू लेस तेन टेन हो लेकिन यहां पर कहीं भी एक्स की वैल्यू के अंदर फर्दर कोई चेंज नहीं आरा इसका मतलब है कि एक्स की वैल्यू इस प्रोग्राम के अंदर ठूरू आउट जीरो ही रहेगी और जीरो इस आल्वेस लेस तेन टेन तो यह लूप एक इन्फाइनाइट लूप बन जाएगा लेकिन जब हम लूप लिखते हैं तो हमने अल्टिमेटली उस लूप की केंडिशन को फॉल्स करना है इस केस में जब हम इस लूप की केंडिशन को फॉल्स करना चाहेंगे तो हमें एक्स के अंदर एक इंक्रिमेंट करना पढ़ेगा दैट इस एक्स प्लस वन X plus 1 करने से हमारी X की वैल्यू हर इटरेशन के अंदर एक एक एड़ होने के बाद अल्टिमेटली ये 10 तक पहुंच जाएगी बसलान फर्स टाइम जब आपका ये लूप दिलेगा तो X की वैल्यू 0 होगी यानि 0 is less than 10 0 is less than 10 तो condition true होगी और आप print करेंगे 0 यानि C out हो रहा है 0 next time X is equal to X plus 1 होने से X की वैल्यू 1 हो जाएगी and again 1 is less than 10 condition true होगी आप इस लूप की बाड़ी के अंदर आएंगे और print करेंगे 1 फिर next time X is equal to X plus 1 होने के बाद X की वैल्यू 2 हो जाएगी and 2 is less than 10 we will print 2 so this will keeps on until the value of X becomes 9 and 9 is less than 10 so we will print 9 और जब आपकी इस स्टेट्मेंट के ओपर 9 प्रिंट हो जाएगा तो यह स्टेट्मेंट जब चलेगी तो X की वैल्यू 9 से चेंज होके 10 हो जाएगी so जब यहाँ पर आते हैं तो 10 is less than 10 आपको false turn करेगा तो ultimately हम इस लूप से बाहर आजाएगी so main thing is as long as X की वैल्यू 10 से कम रही हमने इस लूप की बाडी को एग्जीक्यूट किया और जैसे ही X की वैल्यू 10 के equal हुई यह condition falls हुई और हम इस लूप से बाहर आ गए अब हम इस प्रोग्राम को चला के देखते हैं कि हमारा प्रोग्राम हमें क्या results देता है so इसको execute करेंगे execute करने पर 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, and 9 जो values अभी मैंने आपको dry run करके दी है वही value आपके screen के ओपर आपको नजर आ रही है so this is the way how your while loop actually execute आप इस example के अंदर हम थोड़ा सा modification करते हैं और देखते हैं कि अब further इसके अंदर क्या changes आ सकते हैं so I guess कि आपको output नजर नहीं आई थी मैं इसको आपके सामने कर देता हूँ अब आपस अपने प्रोग्राम में जा रहे हैं और उसके results को change करने की कोशिश करते हैं by making a change in the code so यहाँ पर हमने जो example यूज की है for incrementing the value of x हमने कहा है x is equal to x plus 1 we can also make use of x plus plus और यह भी बिलकुल वैसे ही काम करेगी जैसे x is equal to x plus 1 काम करेगी और इसको हम कहते हैं increment operator एक दो हमें इस प्रोग्राम को आपको चला के दिखाता हूं कि इस तरह करने से भी हमारे प्रोग्राम के results पे कोई फर्क नहीं पढ़ेगा so let's see the output तो आपको output में कोई भी change नजर नहीं आया so is increment operator के पर हम बात अपनी next वीडियो के अंदर करेंगे अभी मैं इसी while loop को convert कर देता हूं एक ऐसे प्रोग्राम के अंदर कि जो आपको किसी भी number का table प्रिंट करके दे देगा so इस काम के लिए for example कि मैं एक n ले लेता हूं n को मैं 0 से initialize कर लेता हूं और हम user से कहते हैं कि enter a number 2 to print table और हम c in करते हैं n को और यहां पर हम अब जो चीज़ करने जा रहे हैं वो यह है कि हमारे table की जो structure है वो को चब ऐसी होती है let's say कि मेरा कोई भी table है let's say 2 times 1 equals to 2 so 2 is the number तो यहां पर n आएगा और उसके बाद times के लिए मुझे ये cross as it is display करना है one के case में x वो है जो के अपनी value को change करेगा और फिर उसके बाद equal as a string मैं represent करूंगा और फिर उसके बाद n को multiply कर देंगे i के साथ तो हमारी ये value प्रिंट हो जाएगी बसना अगर मैं इसको आपको relate करके दूँ तो actually this n is this 2 ये cross यहां से आगया one जो है वो आपको इस x की value से मिलेगा और ये equal आपको actually यहां से मिलेगा और उसके बाद ये जो result है ये हमें इस multiplication के नतीजे में मिलेगा और अब हर दफा न ने तो fix रहना है x ने change होते रहना है लहाज़ा x की जगा one two three four print होता रहेगा और sorry इस x की जगा one two three four print होता रहेगा और n times i में n हमेशा i की change value के साथ multiply होके आपको results देता रहेगा तो अब हम इस program को execute करते हैं और देखते हैं कि हमारा result क्या आता है so oh let's see we have an error so this is not actually i this is actually x so we execute it and let's see the output of the program तो हमारा program जो है वो हमसे number demand कर रहा है और हम number उसको let's say five जिते हैं और जैसे ही मैंने इंटर किया तो five का table जो है वो print हो गया और चुक्कि मैंने less than nine रखा हुआ इसलिए 45 तक प्रिंट हुआ आप इसको बढ़ा के जहां तक करना चाहें कर सकते हैं so i hope के इस video के अंदर आपको while loop की समझ आ गए होगी होगी